बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम डिस्कस कर रहे हैं कि पोर्टफोलियो थ्योरी क्या है और पोर्टफोलियो में एसेट्स की डिमांड कैसे की जाती है, और उसके चार डिटर्मिनेंट्स का मैंने जिक्र किया पिछले लेक्चर में। उसमें से दो को हमने डिस्कस कर लिया, वेल्थ को और एक्सपेक्टेड रिटर्न को। दो रहते हैं, रिस्क और लिक्विडिटी। इस लेक्चर में हम इसको डिस्कस करते हैं और इसमें थोड़ा एक टेक्निकल इशू होगा जो आपने ज़रा तवज्जो से समझना है, वेरिएंस की कैलकुलेशन। पहले बेसिक आइडिया कि अगर एक एसेट के ऊपर रिलेटिव सेंस में, रिलेटिव फॉर्म में रिस्क बढ़ जाए, अभी क्या होता है रिस्क, इस पे भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, लेकिन जो नॉर्मल यूज में भी रिस्क आता है वर्ड, तो आप मुझे बताएं जिस एसेट का रिस्क बढ़ जाए बाकी एसेट के मुकाबले में, तो लोग चूंकि उस पर लॉस का चांस बढ़ जाता है, प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, तो इसका मतलब है लोग उसकी डिमांड कम करें, इसलिए रिस्क बढ़ेगा, डिमांड कम हो जाती है। अब रिस्क कैसे मेजर करते हैं, यहां पे आपको एक बात क्लियर कर लूं कि जो डेली लाइफ में हम रिस्क का मतलब लेते हैं और जो इकोनॉमिक्स में रिस्क है, इसमें थोड़ा सा टेक्निकल एक डिफरेंस। नॉर्मल डेली लाइफ में हम रिस्क से मुराद लेते हैं कि अनसर्टेनिटी, कि एक एसेट के ऊपर लॉस होने का चांस हो तो हम कहते हैं ये रिस्की एसेट है। लेकिन इकोनॉमिक्स में जब हम रिस्क की बात करते हैं तो रिस्क बेसिकली एक एग्जैक्ट मेजरमेंट है अनसर्टेनिटी की, यानी कि अगर आपको पॉसिबल रिटर्न्स पता हो और उनकी प्रोबेबिलिटीज भी पता हो तो फिर आप रिस्क मेजर कर सकते हैं। अगर प्रोबेबिलिटीज नहीं पता तो फिर आप ये तो कह सकते हैं ये अनसर्टेन रिटर्न है, ये नहीं कह सकते ये रिस्की एसेट है इकोनॉमिक्स के अंदर। और इकोनॉमिक्स में रिस्क का मेजर है वेरिएंस, और वेरिएंस बेसिकली क्या होता है, मैंने स्टेप बाय स्टेप अप्रोच में आपको बता दिया ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। सबसे पहले हम कहते हैं दो एसेट्स हैं हमारे पास, एक ए है एक बी है, these are two different assets. जो ए एसेट है उसकी दो पॉसिबिलिटीज हैं रिटर्न की। एक पॉसिबिलिटी ये है कि वो टेन परसेंट रिटर्न देगा और इसकी प्रोबेबिलिटी फोर्टी परसेंट है। दूसरा ये है कि ये ट्वेंटी परसेंट रिटर्न देगा, ये चांस है, और इसकी प्रोबेबिलिटी या इसका चांस सिक्सटी परसेंट है। और चूंकि ये कैलकुलेशन हम पिछली क्लास में कर चुके हैं कि इस केस में एक्सपेक्टेड रिटर्न होगा सिक्सटीन परसेंट, तो वेरिएंस के लिए आपको करना ये होगा कि ये जो दो चांसेस वाले रिटर्न हैं टेन परसेंट और ट्वेंटी परसेंट, इन दोनों में से सिक्सटीन परसेंट को जो एवरेज एक्सपेक्टेड रिटर्न है वो माइनस कर लें, और माइनस करने के बाद क्या आएगा, इसका मतलब है जो डेविएशन फॉर्म में यानी कि टेन माइनस सिक्सटीन इसकी प्रोबेबिलिटी फोर्टी परसेंट और ट्वेंटी माइनस सिक्सटीन वाले के साथ प्रोबेबिलिटी सिक्सटी परसेंट। अब ये जो आपने डिफरेंस लिया है, माइनस किया है, actual possible return minus expected return, इन दोनों टर्म्स का स्क्वायर कर लें और इनकी प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके ऐड कर लें तो ये आ जाता है वेरिएंस। वेरिएंस बेसिकली क्या है, वेरिएशन का मेजर है।
जो एवरेज वैल्यू से जो डेविएशंस होती हैं उनके स्क्वायर्स का सम होता है। तो वही यहां मैंने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल में कर दिया, तो वो रिस्क आ गया 24। अब ये वेरिएंस है 24 किसका, एसेट ए का। अब ये एसेट ए चूंकि रिस्की है तो हम एग्जाम्पल भी इसकी वही लेते हैं जो रिस्की एसेट होता है। मसलन स्टॉक मार्केट में कोई शेयर है, ये स्टॉक जिसे कह सकते हैं, ये कोई स्टॉक था, मसलन पीटीसीएल का स्टॉक या पीटीसीएल का शेयर। अब हमने उसकी बेस पे ये हमें पता चला कि इसका वेरिएंस 24 है हमारी कैलकुलेशन में, जो मैंने एग्जाम्पल ली। अब दूसरे मुकाबले में हम इसका ले लेते हैं एक और एसेट जो एसेट बी है, वो मैंने सिलेक्ट कर लिया ट्रेजरी बॉन्ड, और ट्रेजरी बॉन्ड के ऊपर कोई रिस्क नहीं होता रिटर्न का, यानी कि उसका रिटर्न श्योर होता है कि कितना मिलेगा। वो श्योर रिटर्न हमने अस्यूम कर लिया कि वो भी 16% है। अब चूंकि उसके अंदर कोई अनसर्टेनिटी ही नहीं है तो उसका वेरिएंस हो जाएगा जीरो, और वैसे भी आप कैलकुलेशन करना चाहें तो 16 माइनस 16 का स्क्वायर जो है वो जीरो है, और उसकी प्रोबेबिलिटी 1 है, 1 से मल्टीप्लाई भी कर लें तो आंसर तो जीरो ही है। तो वेरिएंस जीरो का मतलब है it is not risky, it carries no risk. तो हमारे दो एसेट्स हैं, ए स्टॉक है, बी ट्रेजरी बॉन्ड है, उसका दोनों का रिटर्न 16 है, एक का एक्सपेक्टेड रिटर्न 16 है, एक का एक्चुअल श्योर रिटर्न 16 है। जो स्टॉक है उसका रिस्क यानी कि वेरिएंस 24 है, और जो हमारा दूसरा आइटम है जो ट्रेजरी बॉन्ड, इसका रिस्क जीरो है। तो आप मुझे बताएं, जब दोनों का ऑन एवरेज रिटर्न 16 हो, जबकि एक रिस्की हो एक रिस्की ना हो, तो लोग किस में इन्वेस्ट करेंगे? ट्रेजरी बॉन्ड, क्योंकि वो सेम रिटर्न देता है विद लेसर रिस्क। तो ये मीनिंग था मेरा कि जब रिस्क बढ़ जाए तो उसका इन्वेस्टमेंट लोग उस एसेट में कम कर देते हैं। और याद रखें, आखिरी जो हमारा पॉइंट है जो पोर्टफोलियो थ्योरी में फोर्थ डिटर्मिनेंट है किसी भी एसेट की डिमांड का, याद रखें मनी की डिमांड हम इसके बाद डिस्कस करेंगे, पहले हम जनरल पोर्टफोलियो थ्योरी पढ़ रहे हैं। तो पोर्टफोलियो में फोर्थ डिटर्मिनेंट जो एसेट की डिमांड का होता है वो है हमारे पास लिक्विडिटी। और लिक्विडिटी का मीनिंग हम ऑलरेडी पहले लेक्चर में क्लियर कर चुके हैं, जो इससे पहले नहीं पिछले लेक्चर्स में ये क्लियर हो गया। और वो ये है कि लिक्विडिटी से मुराद ये होती है कि how quickly an asset can be converted into cash or chequeable deposit, or it can be converted into medium of exchange which can be used for purchase of goods and service. और ज़रूरी ये है इसके लिए लिक्विडिटी हाई तब होती है जब किसी एसेट के लार्ज नंबर ऑफ बायर्स और सेलर्स हों और उसको सेल करने की, मनी में कन्वर्ट करने की ट्रांजैक्शन कॉस्ट कम हो, तो एसेट लिक्विड हो जाए।
तो हमारे केस में जितना किसी एसेट की लिक्विडिटी ज़्यादा होती जाती है, अदर थिंग्स रिमेन सेम, यानी कि बाकी उसकी चीज़ को ना छेड़े, ना रिटर्न को ना उसके रिस्क को, जस्ट उसकी लिक्विडिटी बढ़ जाए, यानी कि अब वो इजीली कन्वर्टेबल हो जाए मनी में, तो इसका मतलब है अब उस एसेट की डिमांड बढ़ जाएगी। लिक्विडिटी और एसेट की डिमांड का आपस में पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है। Thank you.